हेलो दोस्तों, welcome to Nik MechTech. तो आपको एक बात बता देता हूँ मैं पहले ही, यूनिट टू के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जितने भी मैंने आपको बताए थे सभी के आंसर्स इसकी इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और एक बात मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि देखो दोस्तों, हो सकता है बाहर का साउंड आपको सुनाई दे, है ना, वीडियो में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो, आप लोगों ने रिक्वेस्ट की है इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो चलिए वन बाय वन हम लोग देखते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे पहले हमारे पास दोस्तों जो क्वेश्चन है वो है differentiate between direct and diffuse radiation. Direct और डिफ्यूज़ रेडिएशन होता क्या है उसके बारे में हमको बताना है। तो अगर मैं क्वांटम ओपन करता हूँ तो यहाँ पर बहुत अच्छा सा दे रखा है दोनों के बीच में डिफरेंस, और वो डिफरेंस हम लोग देख लेते हैं और हमारे लिए आसानी हो जाएगी। देखिए सबसे पहला हमारे पास है, पहले तो डायरेक्ट रेडिएशन और डिफ्यूज़ रेडिएशन आप लोग समझ सकते हो कि मान लो हमारे पास ये सन है, ठीक है, क्या है दोस्तों, ये हमारे पास सन है। अब सन में आप लोग जानते हो कि रेडिएशंस आते हैं दोस्तों। सन क्या करता है, रेडिएशंस को एमिट करता है, है ना। तो सन ने मान लो रेडिएशंस नीचे भेजी सरफेस पे, सन क्या भेज रहा है, अर्थ की सरफेस पे दोस्तों रेडिएशन सेंड कर रहा है। तो अगर ये रेडिएशन दोस्तों डायरेक्ट आ रही है, कोई रुकावट नहीं है और सरफेस पे डायरेक्ट आके टकरा रही है, तो इसका मतलब क्या हो गया, डायरेक्ट रेडिएशन आ रही है। और अगर दोस्तों यही रेडिएशन मान लो एयर पार्टिकल्स जो सराउंडिंग में एटमॉस्फेयर में रहते हैं उनसे टकरा रही है, कहीं यहाँ टकराई है ना, टकराने के बाद इसने अपना रास्ता चेंज कर लिया, फिर यहाँ इधर चली गई, इधर चली गई, है ना, यानी कि डिफ्यूज़ हो रही है बार बार। टकराने का पार्टिकल से टकराएगी तो अपना रास्ता भटकेगी, जाहिर सी बात है। तो इससे क्या होगा, उसको टाइम लगेगा थोड़ा नीचे पहुंचने में। तो वही चीज़ है डिफ्यूज़ रेडिएशन, इसीलिए इसको डिफ्यूज़ रेडिएशन बोल दिया। तो बेसिकली बात दोनों रेडिएशन की ही हो रही है, और रेडिएशन कहाँ से आएंगी, सन से रेडिएशन आएंगी। अब देखिए, अब हम दोनों इन दोनों के डिफरेंस अब हम पढ़ेंगे तो हमको ज़्यादा समझ आएगा। सबसे पहला देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, अगर हम डायरेक्ट रेडिएशन को देखें, ध्यान से देखें, तो यहाँ पर दोस्तों लिखा हुआ है solar radiations receive on earth surface. देखिए दोस्तों सोलर रेडिएशन रिसीव है ना, विदाउट चेंज इन डायरेक्शन, कोई डायरेक्शन का चेंज नहीं है, डायरेक्ट आ रही है, is known as direct radiation, इसीलिए इसको डायरेक्ट रेडिएशन बोल दिया। इसी तरीके से डिफ्यूज रेडिएशन की अगर हम बात करें तो the radiation receive on terrestrial surface is scattered by air, soil and dust, है ना, डस्ट पार्टिकल से टकरा के स्कैटर जो हो जाती हैं, from all parts of the sky dome is known as diffuse radiation.
अब आपको समझ आ गया होगा क्या होती है डिफ्यूज रेडिएशन। और अगर हम सेकंड पॉइंट देखें, it has unique path. अब डायरेक्ट आ रही तो यूनिक पाथ तो हो गई। It does not have unique path, इसका कोई यूनिट यूनिक पाथ होता नहीं है क्योंकि ये स्कैटर्ड होकर आती हैं। अब यहाँ पर देखिए, direct solar radiation is generally most intense at any one spot on the surface of the earth at solar noon. आपने देखा होगा, जैसे हमने शीशे वाला एक्सपेरिमेंट आप सभी ने करा होगा, आपके पास एक कांच का शीशा होता था ना, जिसमें हम लोग अपना फेस वगैरह देखते हैं, तो हम लोग क्या करते थे, या फिर लेंस वगैरह होता था, धूप से जो रेडिएशन आ रही है उस पर टकराते थे डायरेक्ट, है ना। बेसिकली उस रेडिएशन को कलेक्ट करते थे, कलेक्ट करने के बाद एक जगह फोकस करते थे। फोकस करने के बाद आपने देखा होगा पेपर पर अगर फोकस कर देते आप लोग तो वहाँ आग लग जाती थी। तो वही चीज़ है, अगर वन स्पॉट पे आप लोग कंसंट्रेट करोगे ना तो बहुत इंटेंस तरीके से वो रेडिएशंस आएंगी। It does not happen in diffuse radiation, और ये काम हम लोग डिफ्यूज रेडिएशन में नहीं कर सकते हैं। It has least amount of atmosphere to travel through. अब ये डायरेक्ट आ रही है तो इसका जो पाथ होगा वो कम होगा, और यहाँ पर जो पाथ होगा दोस्तों एटमॉस्फेयर में वो क्या होगा, ज़्यादा होगा ट्रेवल करने के लिए, क्योंकि ये घूम फिर कर आती हैं। तो यही था डायरेक्ट रेडिएशन और डिफ्यूज रेडिएशन। अब हम अपना सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, जो के लिए आपकी हंड्रेड टेन परसेंट की कैटेगरी मैंने आपको बताया था, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वो क्या है कि भाई सोलर कलेक्टर क्या होते हैं और उसको किस तरीके से हम लोग क्लासीफाई करते हैं। एक तो फ्लैट प्लेट कलेक्टर और कंसंट्रेटिंग। अब इसको समझिए, तो मैं एक काम करता हूँ, बिना क्वांटम के पहले आपको नॉर्मली समझाता हूँ फ्लैट प्लेट कलेक्टर होता क्या है, उसके बाद हम लोग क्वांटम से रीडिंग कर लेंगे। तो अगर मैं नॉर्मली आपको समझाऊँ ना इस चीज़ को बड़े अच्छे तरीके से, तो देखो सबसे पहली बात ये रहती है, हम लोग जब हम ये सब चीज़ सीख तो जाते हैं पर लिखने की बात आती है तो कहीं ना कहीं हम लोग मार खा जाते हैं। तो इसीलिए लिखना कैसे है वो भी मैं आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं फ्लैट प्लेट की। फ्लैट प्लेट कलेक्टर, अब इसको थोड़ा ध्यान से समझिए दोस्तों। फ्लैट प्लेट कलेक्टर को अगर आपको समझ आ गया ना तो बहुत सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी। देखो ये बात तो आप लोग जानते हो कि हमारे पास सन है, है ना, और सन से क्या आना है, रेडिएशन आना है, जिसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से तो सारा काम होगा, इसी की वजह से तो हीटअप जो होता है वो इसी की वजह से तो होगा, इसी को तो हम लोग रेडिएशन को ही तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। अब देखिए छोटी सी चीज़ जो मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ वो समझिए, वो ये है कि मान लो हमारे पास सबसे पहले अगर मैं बनाऊं तो हम लोग एक काम करते हैं, इसकी ट्रांसपेरेंट प्लेट बनाते हैं। ये कवर मान लो, इसको बोल देते हैं हम लोग, कवर बोल देते हैं, ठीक है। तो हमने क्या बना दिया, ये कवर बना दिया, ये हमारे पास कवर बन गया। इसी तरीके से यहाँ भी हमने बना दिया। ये ये क्या हो गया दोस्तों, यहाँ से जो सन की रेडिएशंस आ रही हैं वो डायरेक्ट ना गिरकर पहले इस चीज़ पे गिरेंगी। और ये है क्या दोस्तों, ये ट्रांसपेरेंट कवर बोल सकते हो या फिर आप लोग इसको ट्रांसपेरेंट स्क्रीन बोल सकते हो, ट्रांसपेरेंट स्क्रीन बोल सकते हो, ठीक है। अब देखो हो क्या रहा है, यहाँ पर ये स्क्रीन मतलब सन से जो रेडिएशंस आ रही हैं दोस्तों, इस स्क्रीन पर गिर रही हैं। गिरने के बाद इसके नीचे हम लोगों ने क्या लगाया, एक ब्लैक कलर का, ब्लैक कलर का दोस्तों हमने लगाया इसका ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट। ये ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट लगाते हैं हम लोग। ये क्यों लगाते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके नीचे हमको लगाना होता है, ये कॉयल लगाते हैं हम लोग यहाँ पर। यहाँ पर वाटर होता है, क्या होता है दोस्तों, वाटर प्रेजेंट होता है इस जगह, इसके नीचे हम लोग लगाते हैं। अब यहाँ से जो सन से जो दोस्तों रेडिएशंस आ रही हैं, ये हमारे पास सन है। अब सन से जब रेडिएशंस दोस्तों आ रही हैं तो डायरेक्ट ना यहाँ पर आकर एब्जॉर्बर प्लेट पर डायरेक्ट ना आकर पहले ट्रांसपेरेंट स्क्रीन से गुजरती हुई यहाँ एब्जॉर्बर प्लेट पर आती हैं, ठीक है। और जैसे ही एब्जॉर्बर प्लेट पर जब आती हैं, आने के बाद यहाँ पर हमने क्या लगाया, ये इसमें वाटर भरा होता है, इसको हम लोग फ्लूइड ट्यूब बोल सकते हैं, फ्लूइड ट्यूब्स बोल सकते हैं। इस पर आती हैं। इस पर आने के बाद ये जो पूरा हमारा एरिया है ये थर्मल इंसुलेंस होता है दोस्तों, थर्मल इंसुलेशन होता है, यहाँ से कुछ बाहर नहीं जाता है। तो बेसिकली क्या हुआ, सन से रेडिएशंस आई, ट्रांसपेरेंट स्क्रीन पर आई, स्क्रीन पर आने के बाद यहाँ पर ये ब्लैक एब्जॉर्बर प्लेट हमने लगाई है, इसकी मदद से क्या हुई, ये गर्म हो गई। गर्म होने के बाद जो हमारी फ्लूइड ट्यूब है इनमें जितना भी कंटेंट भरा हुआ है, चाहे वाटर हो चाहे फ्लूइड हो, वो गर्म हो जाता है। और गर्म होने के बाद यहाँ पर हमारा वो लगा होता है जिससे कन्वर्ट होता है, ठीक है। ये मेन लगा होता है हमारा, और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ब्लैक एब्जॉर्बर plate. यही होता है फ्लैट प्लेट कलेक्टर। तो सबसे पहले हम लोग कंपोनेंट के बारे में बात कर लेते हैं। आपको इसमें कंपोनेंट के बारे में लिखना पड़ेगा कि भाई इसके कंपोनेंट के बारे में बताइए कि कंपोनेंट क्या क्या होते हैं। एग्जाम में तो यही लिखना पड़ेगा आपको। तो सबसे पहले आप लोग लिख सकते हो एब्जॉर्बर प्लेट के बारे में, ये एब्जॉर्बर प्लेट जो हमने लगाई है इसका काम क्या होता है। तो आप लोग क्या लिखोगे, it intercept, ठीक है, ये क्या करती है, इंटरसेप्ट करती है। और क्या काम करती है दोस्तों, थोड़ा अच्छा सा लिखते हैं हम लोग, and absorb the solar radiation. भैया इंटरसेप्ट करती है और सोलर रेडिएशन को क्या करती है, एब्जॉर्ब करती है। ये बात आपको समझ आ गई होगी। और ये जो प्लेट हम लोग लगाते हैं, this plate is usually usually metallic. जो हम प्लेट लगाते हैं दोस्तों ये मेटेलिक होती है। और किस चीज़ की बनी होती है, ये कॉपर की बनी होती है, ठीक है, एल्यूमिनियम की हो सकती है और सीट की हो सकती है, एल्यूमिनियम सीट और स्टील बोल दो, स्टील की हो सकती है, है ना। तीन चीज़ की ये हो सकती है। I hope आपको समझ आया होगा। अब हमने ट्रांसपेरेंट कवर का भी इस्तेमाल किया था दोस्तों, है ना, क्या लगाया था, ट्रांसपेरेंट कवर। ट्रांसपेरेंट कवर का काम क्या था वो भी मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ पर सिंपल डेफिनेशन में। देखो क्या लिख सकते हो, these are one or more sheet, एक हो सकती है, एक से ज़्यादा भी हो सकती है, ठीक है, ऑफ सोलर रेडिएशन। किस चीज़ की दोस्तों, सोलर रेडिएशन की, transmitting material, solar radiation transmitting material. आपको पता है सन से जो रेडिएशन आ रही है उसी को तो हम लोग ट्रांसमिट कर रहे हैं, तो उसी चीज़ के लिए ये बनाई जाती हैं। सिंपल हम लोग ये लिख सकते हैं, and are placed above the absorber plate. देखिए कितनी सिंपल लिख दिया मैंने कि भाई ये हमारी एब्जॉर्बर प्लेट है, इसके ऊपर ट्रांसपेरेंट स्क्रीन लगी होती है। और ये किसके लिए काम में यूज़ आती हैं कि भाई जो सोलर रेडिएशन है उसको ट्रांसमिट करना होता है हमको, ठीक है। और यहाँ पर और भी लिख सकते हो आप लोग कि they allow solar energy to reach the absorber plate while reducing convection, conduction and radiation heat losses.
ये सब आप लोग लिख सकते हो। इसमें एक मेन पॉइंट और आप लिख सकते हो कि ये थर्मल इंसुलेशन हमने लास्ट में लगाया था, इसका क्या रोल है। ये हमने थर्मल इंसुलेशन लगाया है लास्ट में, इसका क्या रोल है। तो ये क्या करता है दोस्तों, it minimize minimize and protect the absorbing surface, minimize and protect the absorbing surface from heat loss. आपको पता है हम लोग इंसुलेशन कब लगाते हैं कि भाई इंसुलेशन का काम ही ये होता है कि ना हीट आना ना हीट बाहर जाना, इसलिए तो हम लोग इंसुलेशन करते हैं ना। आपने वाटर बोतल भी देखी होगी जिसमें पानी गर्म रहता है, तो इंसुलेशन की बेसिकली उसमें इंसुलेशन का तो यूज़ होता है। तो वही चीज़ है यहाँ पर थर्मल इंसुलेशन कि भाई यहाँ पर हीट लॉस ना हो, ठीक है, और जो एब्जॉर्बिंग कर रखा है इसने, जो हीट को एब्जॉर्ब कर रखा है वो उसके अंदर ही बना रहा है, इसलिए हम लोग इंसुलेशन करते हैं, थर्मल इंसुलेशन। तो यही कहानी थी फ्लैट प्लेट कलेक्टर की। अब ये चीज़ आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो, यहाँ जो क्वेश्चन दे रखा है देखो, अब मैं आपको क्वेश्चन पढ़ के दिखाता हूँ, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ आएगा। देखो सोलर कलेक्टर क्या होते हैं, ये देखो सबसे पहले यही देख लीजिए। Solar collector are use to collect the solar energy. Solar collector वो होते हैं जो सोलर एनर्जी को कलेक्ट करते हैं and convert this energy into thermal energy by absorbing them. उसको एब्जॉर्ब कर देंगे और उसको थर्मल एनर्जी में कन्वर्ट कर देंगे। Thermal energy is further use for heating a collector fluid. और जो थर्मल एनर्जी है उसको हम लोग हीटिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करेंगे, जो फ्लूइड है उसको हीट करेंगे, सच एज वाटर, ऑयल और एयर। फ्लूइड क्या हो सकता है, वाटर हो सकता है, ऑयल हो सकती है, एयर हो सकती है। फिर solar collector surface design for high absorption and low emission. जो सोलर कलेक्टर सरफेस है उसको हम लोग क्यों डिज़ाइन करते हैं, हाई एब्जॉर्प्शन के लिए और लो इमिशन के लिए, ठीक है। इनको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं, एक तो नॉन कंसनट्रेटेड कलेक्टर और दूसरा concentrated collector. Non concentrated collector होते हैं जो मैंने आपको समझा दिया, इसी को हम लोग फ्लैट प्लेट कलेक्टर बोलते हैं। और कंसनट्रेटेड कलेक्टर होते हैं जिसको हम लोग फोकसिंग कलेक्टर बोलते हैं। इसको भी समझ लीजिए, फोकसिंग कलेक्टर होता क्या है बेसिकली। जो मैंने अभी आपको दोस्तों एग्जांपल दिया था ना, किस चीज़ का, लेंस का, है ना, कि मान लो देखो फोकसिंग कलेक्टर कैसे काम करता है कि हमने मान लो इस तरीके का लेंस लगाया है, कर्व वाला लगाया है, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो ये लेंस है, अब ये दोस्तों मान लो इस तरीके से हमारी क्या आ रही है, रेडिएशंस आ रही हैं, रे आ रही हैं। क्या आ रही हैं दोस्तों, रेडिएशंस आ रही हैं, रे आ रही हैं, जो कि सन से निकल कर आती हैं, है ना। यहाँ से यहाँ से आ रही हैं सनरेज। मान लिया हमने सनरेज यहाँ से आई, सनरेज जब आई दोस्तों, अब ये इस पर यहाँ पर गिरी, ठीक है। यहाँ पर गिरने के बाद हम लोगों को काम क्या है कि सनरेज जो डायरेक्ट आ रही है ना, इसको हमें एक फोकस करना है। क्या करना है दोस्तों, फोकस करना है। अब किस तरीके से करेंगे, मान लो यहाँ से ये वाली सनरे आई, सनरे आने के बाद ये यहाँ पर टकराएगी, टकराने के बाद इसको फोकस किया, ये यहाँ पहुँच गई। इसी तरीके से दोस्तों ये वाली जो सनरे आएगी ये यहाँ टकराएगी, टकराने के बाद इसको ये भी फोकस होकर यहाँ जाएगी। बेसिकली एक पॉइंट पर हमें फोकस कराना है। ये वाली सनरे आई, ये यहाँ टकराने के बाद यहाँ फोकस करा दिया हमने। इसी तरीके से ये वाली सनरे आई, ये यहाँ टकरा कर यहाँ फोकस करा दी। इसी तरीके से ये वाली सनरे आई, ये यहाँ टकरा कर यहाँ फोकस करा दिया हमने। तो ये सारी सनरे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक पॉइंट पे फोकस कर रहे हैं, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस। ठीक है। अब ये जो हमने लगाया ना, ये क्या होता है, पैराबोलिक रिफ्लेक्टर। पैराबोलिक रिफ्लेक्टर जो मैंने दोस्तों आपको एग्जांपल दिया था ना कि भाई हमने पैराबोलिक रिफ्लेक्टर लगाएंगे, अगर हम सारी सनरे को दोस्तों देखिए एक ही पॉइंट पर फोकस कर देंगे ना, तो यहाँ पर हो सकता है बर्निंग स्टार्ट होता है। तो वही चीज़ है, ये हमारे पास होता है कंसंट्रेटेड कलेक्टर, कंसंट्रेटिंग कलेक्टर, या फिर हम लोग इसको फोकसिंग कलेक्टर भी बोल सकते हैं। अब इसमें लिखना क्या क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला पॉइंट आप लोग लिख सकते हो, solar radiation coming from the particular direction. देखो मैं आपको ये लिख देता हूँ, क्या लिख सकते हो, solar radiation coming from the particular direction, कि भाई जो सोलर रेडिएशन है ये पर्टिकुलर डायरेक्शन से आती हैं, ठीक है। And is collected over the area, over the area of reflecting surface. भाई ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस हमारा, तो रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर क्या पड़ती हैं, पूरा जो एरिया है दोस्तों, रिफ्लेक्टिंग सरफेस का पूरा एरिया है उसको कवर कर लेती है। एंड उसके बाद क्या होता है, concentrated, concentrated at the focus of parabola, ठीक है। ये जो पैराबोला इमेज बन रही है दोस्तों, यहाँ पर क्या करते हैं, फोकस हो जाती हैं, ठीक है। The rate solar radiation is focused along a line, एक लाइन के अलोंग फोकस हो जाती है। और यहाँ पर एक चीज़, एक पॉइंट आप लोग दोस्तों और लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो, mostly cylindrical parabola concentrated are used in which absorb is plate along focus axis. ठीक है, ये सिंपल सी लाइन आप लोग लिख सकते हो, वरना इतना लिख दोगे तो भी आपका काम बन जाएगा। अब यही चीज़ अगर आप यहाँ देखोगे ना, यही चीज़ यहाँ पर लिखी हुई है कि भैया इसको हम फोकसिंग टाइप कलेक्टर बोलते हैं, आपको समझ आ गया होगा क्या होती हैं। नेक्स्ट जो हमारा पास क्वेश्चन था वो यही था कि explain principle of conservation of solar energy into heat, कि भाई सोलर एनर्जी को किस तरीके से हम लोग हीट में कन्वर्ट करते हैं, ये बात आपको समझ आ गई है। और explain flat plate solar collector, flat plate solar collector का यूज़ हम लोग किस तरीके से करते हैं उसको समझाइए, ठीक है। और उसके एडवांटेज भी हमको बताने हैं। देखो प्रिंसिपल मैंने आपको बता ही दिया कि when solar radiation from sun come in the form of light, कि भाई सन से जो सोलर रेडिएशन आ रही है लाइट के फॉर्म में, है ना, उस कहाँ पर, अर्थ के ऊपर। Visual sunlight is absorb on the ground, transform into heat energy, उसको हीट एनर्जी में ट्रांसफॉर्म कर दिया जाता है। The material become warm, और जो मटेरियल होता है जो अर्थ सरफेस पे होता है वो गर्म हो जाता है। एंड स्टोर the heat, क्योंकि वो स्टोर हीट को स्टोर कर लेता है अपने अंदर। Conduct it the surrounding material, जैसे एयर, वाटर, अदर सॉलिड, और radiates to the other material of lower temperature. Simple सी कहानी, ये बात आपको समझ आ रही होगी। फ्लैट प्लेट कलेक्टर मैंने आपको बता दिया कि भाई flat plate collector is the simplest in design and it is most important part any solar thermal system का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। In this collector both direct and diffuse radiation are absorb, converted into useful heat, ये भी मैं आपको समझा चुका हूँ। और इसके कंपोनेंट की बात करें तो एब्जॉर्ब प्लेट क्या होती है ये बात आपको समझ आ गई। ट्रांसपेरेंट कवर ये बात आपको समझ आ गया। इंसुलेशन का हम लोग क्यों इस्तेमाल करते हैं ये बात आपको समझ आ गई। बॉक्स का क्यों इस्तेमाल करते हैं ये भी आपको पता है, ठीक है। ये सब चीज़ मैं आपको बता चुका हूँ। तो यही चीज़ बहुत सिंपल तरीके से लिखा हुआ है, आप अगर क्वांटम को भी पढ़ोगे ना तो भी आपको समझ आ जाएगा। हाँ अच्छा, हाँ, इसके एडवांटेज के बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि एडवांटेज भी यहाँ पे पूछे गए हैं। तो देखो एडवांटेज क्या है, it absorb both direct and diffuse radiation, दोनों को ही एब्जॉर्ब कर लेता है ये। There is no need of tracking, tracking की ज़रूरत नहीं पड़ती है। It has low cost and require less maintenance, भैया इसकी कॉस्ट भी कम होती है और मेंटेनेंस भी कम लगता है इसके अंदर। सबसे बेस्ट यही रहता है मेरे अकॉर्डिंग। कंसनट्रेटेड वाला वो भी मैं आपको बता चुका हूँ। अब हम लोग अपना नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो इम्पोर्टेंट था हमारे पास, वो क्या था वो देखिए।
ये हमारे पास कहाँ गया, renewable energy resources. हाँ, नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन था कि भाई सोलर एयर हीटर क्या होता है, उसको हमें समझाना है। तो देखते हैं सोलर एयर हीटर क्या है। देखो ये सब आपको समझ आ गया कि भाई कंसनट्रेटेड कलेक्टर क्या होता है, फ्लैट प्लेट कलेक्टर क्या होता है। आप लोग इसकी एग्जांपल या फिर एक दो पॉइंट अगर लिखना चाहो तो यहाँ से लिख सकते हो। It require less absorber area, यहाँ पर मोर एब्जॉर्बर एरिया की ज़रूरत पड़ती है। High collection of efficiency, low collection of efficiency, suitable for large power generation, small power generation के लिए सूटेबल रहता है। हीट स्टोरेज कॉस्ट कम होती है, इसकी हीट स्टोरेज कॉस्ट ज़्यादा होती है। इनिशियल एंड मेंटेनेंस कॉस्ट इसकी ज़्यादा होती है कंसनट्रेटेड की, क्योंकि उसमें फोकस करना पड़ता है। यहाँ पर इनिशियल और मेंटेनेंस कॉस्ट कम होती है। No need of anti freeze solution, it need anti freeze solution. ये सब चीज़ आपको पता है। चलिए मेन बात करते हैं हम लोग। हमारे पास जो है, हाँ, सोलर थर्मल पावर प्लांट है ना, इसको समझना है हमें। देखिए देखो ये क्वेश्चन आप लोग समझ सकते हो कि भाई different type of solar thermal power plant क्या होते हैं। Low temperature solar power plant और medium temperature solar power plant, ठीक है। इसको हम बाद में समझेंगे, पहले आप ये समझिए जो मैंने मेन क्वेश्चन आपको बताया है ना, उसको समझिए, क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। हमारा मिल नहीं रहा क्वेश्चन, कहाँ गया, एक मिनट रुकिए दोस्तों। हमारा क्वेश्चन क्या था, define solar air heater with neat sketch. Solar air heater with neat sketch. हाँ देखो ये है solar air heater with neat sketch, also write it application. ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको हंड्रेड परसेंट की कैटेगरी मान लीजिए। अब देखिए इसको समझिए, यहाँ डायग्राम बनाए बहुत अच्छी बात है, डायग्राम बनाए ये तो और अच्छी बात हो गई। देखिए यहाँ से ये हमारे पास सन है, सन से क्या आ रही है, सोलर रेडिएशंस आ रही हैं, ठीक है, सोलर रेडिएशंस आ रही हैं और यहाँ पर एयर भी होती है, ये बात आपको पता है। अब ये सोलर रेडिएशन कहाँ पड़ेंगी, यहीं पर पड़ेंगी ट्रांसपेरेंट कवर के ऊपर। जो चीज़ आपने फ्लैट प्लेट कलेक्टर में पढ़ी थी ना, वही वही चीज़ है दोस्तों, ट्रांसपेरेंट कवर के ऊपर पड़ेंगी और यहाँ पर यहाँ से एयर इन होगी और गर्म होने के बाद दोस्तों जब ऊपर से रेडिएशन आएंगी इसके ऊपर, तो ट्रांसपेरेंट कवर आपको पता है उसके ऊपर ये लगा होता है, ठीक है, ब्लैक एब्जॉर्ब प्लेट। अब यहाँ पर एयर जो है जितनी भी दोस्तों वो गर्म हो जाएगी, गर्म हो जाने के बाद यहाँ से एयर आउट हो जाएगी, बाहर आउट हो जाएगी।
फिर दोस्तों क्योंकि ये हमारे पास क्या था, ब्लैक एब्जॉर्ब प्लेट लगी हुई थी, यही तो एब्जॉर्ब करती है रेडिएशन को, और रेडिएशन को एब्जॉर्ब करती है, और इसके नीचे जो एयर है अपनी, ये यहाँ पर ये गर्म हो जाएगी, यहाँ से बाहर हो जाएगी, यहाँ से एयर अंदर जाएगी, यहाँ से एयर बाहर जाएगी बाहर जाएगी। और यहाँ पर इंसुलेशन लगा हुआ है नीचे, ना बाहर जा सकता है ना ही अंदर आ सकता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ होगा क्या, कुछ ना कुछ कंडक्शन का लॉस होगा, ठीक है। ये बॉटम कलेक्टर आपको दे ही रखा है, तो ये चीज़ आपको पता होगा कि भाई रिफ्लेक्शन लॉस क्या होता है, कन्वेक्शन लॉस क्या होता है, रेडिएशन लॉस क्या होता है। आपने एच एम टी जो सब्जेक्ट पढ़ा था ना हीट मास ट्रांसफ़र में, तो वहाँ पर आपने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा होगा, तो वही चीज़ यहाँ पर होता है। अब यहाँ पर जो लिखा हुआ है उसको और समझ लीजिए, बहुत सिंपल पॉइंट लिखे हुए हैं। देखिए, solar air heater technology in which energy from the solar insulation is captured by absorbing medium use heat use to heat air. ये जो सोलर एयर हीटर है दोस्तों, ये यूज़ क्यों होता है कि भाई जो ठंडी एयर है ना, इसको गर्म करना है बेसिकली हमको, और गर्म करने के बाद उसका यूज़ करना है हमको, उसी लिए करते हैं ये। देखिए, solar air heater use roof, wall और window mounted solar collectors to heat the air that passes through them. कि भाई जो दीवारें होती हैं, घर की छत वगैरह होती हैं, ठीक है, कोई दीवारें होती हैं, विंडो होती है, तो वहाँ पर हम लोग सोलर कलेक्टर लगा देते हैं। अब उसका काम क्या होता है कि सन से रेडिएशन उसके ऊपर गिरती हैं, और गिरने के बाद वहाँ पर जो पैसेज बना होता है, वहाँ की जो एयर होती है, जो नॉर्मल एयर होती है अपनी, वो उस वजह से गर्म होती है। गर्म होने के बाद रूम में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। इसीलिए सोलर एयर हीटर का यूज़ करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पर और भी लिखा हुआ है, a conventional solar air heater essentially flat plate collector with an absorber plate. ये किसकी तरह होती हैं दोस्तों, फ्लैट प्लेट कलेक्टर की तरह ही होती हैं, जिसमें एब्जॉर्बर प्लेट लगी होती हैं। और वही डायग्राम देखो यहाँ बना हुआ भी है। और यहाँ पर क्या लिख सकते हो, it is a transparent cover system at the top and insulation at the bottom and on the sides. ये आपको पता है भाई, इसमें ट्रांसपेरेंट कवर सिस्टम होता है, ठीक है, और इंसुलेशन कहाँ होता है, नीचे बॉटम पर होता है। The whole assembly is enclose in a sheet metal container. और जो पूरी असेंबली जितनी भी होती है तो कहाँ पर होती है, वो एक सीट मेटल कंटेनर के अंदर होती है। और एप्लीकेशन की बात करें तो solar air heater provide ventilation and process air heating. Solar air heaters serve as weather cladding.
ठीक है, तो ये कुछ एप्लीकेशंस हैं, आप लोग यहाँ पर कर सकते हो। अब दोस्तों अगर हम बात करें तो हमारे पास दो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और बचे हैं, वो कौन-कौन से हैं। एक तो देखिए थर्मल एनर्जी स्टोरेज क्या होता है सोलर हीटिंग के लिए, ये बताना है, और solar air heating and refrigeration system वाला ये जो क्वेश्चन है ना, इसको बताना है, इसके लिमिटेशंस भी बताना है। तो देखिए यहीं पर देख रखा है कि thermal energy storage for solar heating, ये हमको बताना है। तो सबसे पहला हमारे पास है एक्टिव स्पेस हीटिंग और सेकंड हमारे पास है, कहाँ गया, हाँ एक्टिव वाला समझते हैं पहले, उसके बाद देखते हैं सेकंड कौन सा है। देखो यहाँ पर डायग्राम दे रखा है, बहुत अच्छी तरीके से आप लोग समझ सकते हो। यहाँ पर दोस्तों देखिए सबसे पहले आप पेबल स्टोरेज टैंक है। अब इसके अंदर क्या होता है, एयर पार्टिकल्स वगैरह होते हैं, कोई बालू वगैरह है या फिर कुछ भी है, वो यहाँ पर डस्ट पार्टिकल्स वगैरह इस स्टोरेज के अंदर प्रेजेंट होते हैं। अब यहाँ से क्या आएगी दोस्तों, जो बाहर की एटमॉस्फेयर एयर है ना, वो अंदर जाएगी। बेसिकली हमारा काम क्या है, जो एटमॉस्फेयर की जो एयर होती है दोस्तों, उसको हमें गर्म करना है, हॉट एयर में कन्वर्ट करना है, तभी तो एयर हीटर की काम करेगी। तो यहाँ से क्या गई, कूल एयर अंदर जाएगी इसके अंदर। इसके अंदर जाने के बाद यहाँ से दोस्तों ये निकलने के बाद, इस जगह इस तरीके से निकलने के बाद यहाँ पर मेन चीज़ लगी होती है आपकी कलेक्टर। ठीक है, ये जो कलेक्टर है ये मेन है आपके पास जो लगा हुआ है। अब इस कलेक्टर में क्या हो रहा है दोस्तों, ऊपर से सन की रेडिएशंस आ रही हैं। जब सन की रेडिएशन आएगी, ऑब्वियस सी बात है इस कलेक्टर के अंदर हीटिंग होगी, है ना, रेडिएशन आएगी तो हीटिंग कहीं ना कहीं आएगी, और हीटिंग आने के बाद यहाँ से ये निकलेगी, है ना, निकलने के बाद नीचे जाएगी, नीचे जाने के बाद ये सिंपल आपके लिए इस पेबल स्टोरेज टैंक में आ जाएगी, और यहाँ पर जो भी डस्ट पार्टिकल है, रेत वगैरह है, वो गर्म हो जाएंगे। गर्म हो जाने के बाद इसको फ़ैन के थ्रू, है ना, एक ड्रॉट फैन लगा देते हैं, आपने पढ़ा होगा रेडिएशन में, ड्रॉट फैन हम लोग लगा देते हैं और उसके थ्रू पूरा जो एरिया है उसमें एयर को ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा, और वो जो स्पेस होगा दोस्तों वो गर्म हो जाएगा। तो इस तरीके से काम करता है ये एक्टिव स्पेस हीटिंग। अगर दोस्तों यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखोगे ना, तो पहले पॉइंट में यही लिखा हुआ है। देखिए क्या लिखा हुआ है, the active method for space heating utilize performed collectors air heater through which the cold air is circulated. क्या है दोस्तों, cold air is circulated, get heated and supply to the living space directed. तो यानी कि यहाँ पर कोल्ड एयर क्या होती है, हीटेड होती है, और डायरेक्टली जिस एरिया में हमें ज़रूरत होती है वहाँ पर हॉट एयर को क्या कर दिया जाता है दोस्तों, सप्लाई कर दी जाती है। अब देखिए In other arrangement to utilize this available heat in the night, hot air is first circulated through the tank. Hot air पहले टैंक में सर्कुलेट होती है विद रॉक्स। टैंक के अंदर क्या है, रॉक्स वगैरह हैं, ग्रेवल है और पेबल हैं, that serve as thermal storage. ठीक है। When there is no sunshine और ड्यूरेशन नाइट, जब रात में कोई सनशाइन नहीं होता है, है ना, the cold air from rooms flow this package. Room की जो कोल्ड एयर है इस पैकेज के थ्रू गर्म होती है और after heating get distribute in the living rooms. और जो रूम है जब हीट हो जाती है कोल्ड एयर रूम में सर्कुलेट कर दी जाती है। सिंपल वही कहानी है, आपको समझ आ रही होगी। लेकिन यहाँ पर लिखने के लिए एक चीज़ और आप लोग देख लीजिए कि भाई thermal energy storage space heating होती क्या है। तो the solar energy utilize for space heating, कि भाई ये सोलर एनर्जी होती है उसको हम लोग इस क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं या यूटिलाइज करते हैं किस पर्पज़ के लिए, स्पेस हीटिंग के लिए। जो जगह है, रूम्स वगैरह हैं, उसको गर्म करने के लिए। कब, विंटर में ज़रूरत पड़ती है हमको, in colder countries. The different method adopted for space heating, space heating के लिए अलग अलग मेथड होते हैं। By utilizing solar energy और पैसिव और एक्टिव मेथड, पैसिव और एक्टिव मेथड। तो पैसिव एक्टिव मेथड मैंने आपको बता दिया, बहुत सिंपल होता है। अब दूसरा जो मेथड है इसको भी समझ लीजिए आप लोग। देखिए यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जो हमारा घर है ना, इसकी छत को ही गर्म करेंगे पूरे को। किस तरीके से गर्म करेंगे वही चीज़ देखिए दोस्तों। यहाँ हमने क्या लगाया, यहाँ हमने कलेक्टर लगा दिया और कलेक्टर लगाने के बाद ऊपर से जब रेडिएशंस आ रहे हैं, ये कलेक्टर क्या कर रहा है, गर्म कर रहा है, गर्म हो रहा है। गर्म होने के बाद वही चीज़ दोस्तों यहाँ पर पंप लगी हुई है, ठीक है। स्टोरेज टैंक के अंदर वही चीज़ ग्रेवल वगैरह रखे हुए हैं, या आप लोग यहाँ पर वाटर भी ले सकते हो, क्योंकि देखो पंप का काम क्या होता है, वाटर को लिफ्ट करना, है ना। तो स्टोरेज टैंक के अंदर देखो यहाँ पर मान लो हॉट वाटर ऊपर है, कोल्ड वाटर मान लो नीचे है, ठीक है। तो यहाँ से पानी गया तो पंप के थ्रू क्या हुआ, पानी को ऊपर भेजा गया, ऊपर भेजने के बाद कलेक्टर में भेजा गया। अब कलेक्टर्स में क्या हुआ, वाटर वगैरह जो प्रेजेंट है आपके रेडिएशन से गर्म हुए, गर्म होने के बाद नीचे भेजी जाएगी, यहाँ पर हॉट स्टोरेज टैंक में आ जाएगा। यहाँ से पानी को दोबारा से क्या किया जाएगा, पंप किया जाएगा। पंप करने के बाद हीटर के थ्रू दोस्तों उसको गर्म कर दिया जाएगा। जब गर्म हो जाएगा, गर्म होने के बाद यहाँ आपका हीट एक्सचेंजर लगा दिया गया है, है ना।
और यहाँ से कोल्ड एयर भेजी जाएगी। कोल्ड एयर भेजने के बाद यहाँ जो हीट एक्सचेंजर लगा हुआ है, गर्म पानी आ रहा है, उसको एयर को क्या कर देगा, हीटअप कर देगा। एयर को हीटअप करने के बाद हॉट एयर होगी, पूरे रूम में सर्कुलर हो जाएगी, सर्कुलेट हो जाएगी। तो इस तरीके से ये वर्किंग प्रिंसिपल काम करता है। I hope आपको समझ आ गया होगा। तो कुछ नहीं, बस यही है, आपको समझना है। और अगर आप पढ़ोगे ना इन पॉइंटों को, बहुत अच्छी तरीके से आपको समझ आ जाएंगे सब के सब। एक मेन पॉइंट है वो आप लोग देख सकते हो, the water storage system is more compact. ये जो वाटर स्टोरेज सिस्टम है दोस्तों, ये ज़्यादा कॉम्पैक्ट होता है, ज़्यादा कठिन होता है then pebble package, pebble package की अपेक्षा। क्यों होता है? Due to higher specific heat, क्योंकि इसकी स्पेसिफिक हीट ज़्यादा होती है, ठीक है, specific heat capacity of water, but costly, costly भी होता है। क्यों कॉस्टली होता है? Because of pump and secondary heat exchanger, इसकी वजह से। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, I hope आपको समझ आया होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, हेल्पफुल लगी है, तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें, ठीक है। मैं वीडियो को इतना क्यों रख रहा हूँ, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। एक क्वेश्चन हमारे पास रह गया है, वो आप सिंपली पढ़ भी सकते हो कि भाई सोलर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम क्या होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.